हेलो फ्रेंड्स, आज बिहार के महापर्व छठ व्रत का तीसरा दिन और तीसरे दिन डूबते हुए सूरज को अर्घ दिया जाता है और एक अर्घ नदी किनारे या नदी में <laughs> प्रवेश कर या जल में प्रवेश कर करना होता है। तो जहाँ सुविधा है, छोटे नदी स्वरूप में भी जल अगर एकत्रित है तो लोग वहाँ चले जाते हैं। कुछ लोग जो गंगा के तट पर हैं वो गंगा नदी के किनारे चले जाते हैं। तो प्रथम चरण में व्रती जो प्रसाद अर्घ के लिए घाट पर मंगवाती हैं उनको फैला देती हैं और फिर धूप दीप के साथ आराधना करती हैं। ये प्रथम चरण है आज के अर्घ्य का। और दूसरे चरण में व्रती जल में प्रवेश करती हैं, स्नान करती हैं और खड़े होकर कुछ मिनटों तक आराधना करती हैं। कुछ मिनटों का मतलब आप ये समझ लें कि सूरज जब अस्त होने को होंगे तो उस समय उनको अर्घ दिया जाएगा। उसके पूर्व जल में खड़ी रहेंगी। तो वो दूसरा चरण आज के अर्घ का है और तीसरे चरण में तो अर्घ ही दिया जाता है। तो मेरी कोशिश है कि मैं तीनों चरण आपको यहाँ दिखाने की कोशिश करूँ। प्रथम चरण आप देख पा रहे होंगे कि प्रसाद तट पर, घाट पर फैला दिए गए हैं, आराधना को व्रतियाँ बैठी हैं और कुछ व्रतियाँ जल में प्रवेश कर चुकी हैं। तो ये दूसरा चरण है, जल में प्रवेश कर आराधना करना। और तीसरे चरण में प्रसाद को अपने हाथों में लेकर डूबते हुए सूरज का रुख कर अर्घ देंगी। तो ये आज के तीसरे दिन के जो विधि है उसमें ये तीन चरण शामिल होते हैं। देख लें, प्रसाद फैला कर रखे गए हैं तट पर और व्रती बैठकर आराधना भी करती हुई आपको दिख जाएंगी। उसके बाद जल में प्रवेश करेंगी, वहाँ कुछ मिनटों तक खड़े होकर आराधना करेंगी और उसके बाद जो प्रसाद फैलाए गए हैं उसे अपने हाथों में लेकर डूबते हुए सूरज को अर्घ अर्पित करेंगी। तो आज के तीसरे दिन के व्रत के तीसरे दिन के ये तीन चरण बनते हैं। और ये बात बाहर के प्रदेश के लोगों को पता हो कि क्या विधि विधान है तीसरे दिन का, इसलिए बताया जा रहा है। बिहार के लोग तो सब कुछ जानते ही हैं।
तो बाहर के जो भी लोग दूसरे प्रदेशों के ये जानना चाहते हैं कि महापर्व छठ व्रत बिहार का क्यों कहा जाता है, तो उनके लिए ये जानकारी भरी बात है कि चार दिनों तक ये व्रत चलता है। तो चार दिनों तक चलने वाला कोई भी व्रत नहीं है हमारे यहाँ, और वो भी जो निर्जला व्रत होता है। और कोई भी व्रत यदि किया जाता है तो इतने लंबे समय तक निर्जला नहीं रहा जाता। तो छठ व्रत में तकरीबन पहले दिन तो व्रती नमक का इस्तेमाल करती हैं और प्रसाद स्वरूप चने का दाल और लौकी सब्जी ये सब खाती हैं। दूसरे दिन पूरे दिन निर्जला रहकर रात्रि में खीर और गेहूं के आटे की रोटी फल फूल से फिर आराधना करती हैं रात्रि में दूसरे दिन, और जिसको खरना कहा जाता है, कुछ जगह तो दूसरे नामों से भी जाना जाता है। और उस दिन भी व्रती पूरी निर्जला होती हैं दिन भर, और पूजन के पश्चात जो प्रसाद निर्मित होता है उसे ग्रहण करती हैं और अगले सुबह से फिर से चौबीस घंटे तक निर्जला उपवास पर होती हैं और समापन के बाद ही अन्न जल ग्रहण करती हैं। तो कष्ट तो आप देख लें, उपवास का है, निर्जला रहने का है और जल में खड़े रहने का है। इतने ठंड में जब लोग स्वेटर शाल में भी शायद राहत महसूस ना करते हों, व्रतियाँ ठंडे जल में कुछ मिनटों तक, घंटे नहीं पर कुछ मिनटों तक तो अवश्य ही पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधे घंटे तक खड़ी होती हैं। और ये कष्ट असहनीय कष्ट है। शायद इसी कष्ट की वजह से छठ माई की कृपा बिल्कुल ही व्रतियों को मिलती है और इसलिए बिहार में सर्वाधिक आस्था का, विश्वास का ये पर्व माना जाता है। और ये पर्व सबसे ज़्यादा कष्टदायी पर्व है, क्योंकि एक तो मौसम ठंड का, दूसरे ठंडे जल में तीस मिनट से ज़्यादा तक खड़े होने की ज़रूरत हो जाती है, क्योंकि जल में खड़े होकर जब तक आराधना ना की जाए तब तक ये चरण आराधना का पूरा नहीं होता। तो आराधना तीन चरणों में तीसरे दिन होती है। पहला चरण है प्रसाद को घाट पर फैलाकर धूप दीप से आराधना की जाती है। दूसरे चरण में जल में खड़े होकर आराधना की जाती है और तीसरे चरण में हाथों पर प्रसाद लेकर डूबते सूरज को अर्घ दिया जाता है। तो इस प्रकार तीसरे दिन की विधि पूरी होती है और अगले सुबह अगले सुबह पुनः व्रतियाँ घाट को आती हैं दूसरे प्रसाद लेकर। आज जो प्रसाद इस्तेमाल किया गया है वो प्रसाद बिल्कुल ही नहीं लाई जाती। नए प्रसाद जो घर पर होते हैं उनको लेकर आती हैं और उगते हुए सूरज को, उदयमान सूरज को अर्घ देती हैं। और प्रक्रिया शाम वाली ही होती है। प्रसाद फैलाए जाते हैं, आराधना की जाती है, धूप दीप जलाए जाते हैं। फिर जल में खड़े होने की ज़रूरत होती है, खड़े होकर आराधना की जाती है। उसके पश्चात जब सूरज भगवान का दर्शन इनको होता है, सूरज उदय के समय ये फिर से प्रसाद को अपने हाथों में लेकर उगते हुए सूरज को अर्पित करती हैं अर्घ। तो सुबह का कष्ट और भी ज़्यादा इनका होता है, क्योंकि ठंड बेशुमार और जल भी उतना ही ठंडा, और उसमें तकरीबन आधे घंटे से 45 मिनट तक सारे क्रियाकलाप इनको करने पड़ते हैं। जल में स्नान करना पड़ता है, खड़ा होकर आराधना करना पड़ता है, फिर अर्घ देना पड़ता है लाए गए प्रसादों से। तो ये कष्ट असहनीय कष्ट है, इसलिए सबसे कष्ट का पर्व छठ व्रत को माना गया है। पर बिहार की महिलाएं हंसी खुशी इसको झेल लेती हैं और थोड़ी सी सिकन भी नहीं आती व्रतियों के चेहरे पर। तो आप मान लें कि बिल्कुल अगर हृदय से आप प्रभु की आराधना करें, ईश्वर की आधार आराधना करें, किसी भी देवता की आराधना करें, तो आपको वांछित फल निश्चित रूप से मिलेगा। पर आपकी ये चाहत, आपकी ये इच्छा हृदय से होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, मैं याद दिला दूं कि यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो सारे छठ के बहुत ही अच्छे आए हैं, सारे वीडियो देखें और इसके बाद बाहर के भी पर्यटक स्थल, धर्म स्थलों के दृश्य आपको दिखाए जाएंगे। और इसके लिए ज़रूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो देखा करें और वीडियो यदि पसंद आए तो लाइक किया करें, ताकि पता चले कि आपको जो भी दृश्य दिखाए जा रहे हैं वीडियो के माध्यम से वो आपको पसंद आ रहे हैं और आगे भी उस तरीके के दृश्य या उससे बेहतर दृश्य दिखाने की चेष्टा जब हो तो आपके द्वारा लाइक किया हुआ जो प्रक्रिया है उसके, उससे उनका क्रिएटर जो होंगे उनका मनोबल बढ़े, वीडियोग्राफर का मन, मनोबल बढ़े, एडिटर का मनोबल बढ़े। तो ये ज़रूरी है कि आप वीडियो देखें तो, तो यदि पसंद आए तो लाइक करें और यदि कुछ कमी आपको महसूस हो तो प्लीज़ अपना सुझाव कमेंट के माध्यम से दें ताकि आवश्यक सुधार वीडियो में लाया जा सके। तो बिहार का महापर्व छठ व्रत का ये संध्या अर्घ, तीसरे दिन के अर्घ का दृश्य आप देख रहे हैं। और अहले सुबह फिर से व्रतियाँ आएंगी घाट को और उदय होते हुए सूरज को अर्घ दिया जाएगा और उसी के साथ ये चार दिनों से चला आ रहा व्रत का समापन हो जाएगा, व्रत संपन्न हो जाएगा। और वो दृश्य भी हम किसी और घाट से आपको दिखाएंगे, देखना ना भूलेंगे। वीडियो थोड़ा विलंब से आ सकते हैं परंतु अवश्य आएंगे। और आज तीसरे दिन का हमने इस घाट से दिखाया और दूसरे घाट से हम सुबह के अर्घ का दृश्य दिखाएंगे।